Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग government budget के चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने क्या पढ़ा था, government budget का मतलब पढ़ा था और उसके ऑब्जेक्टिव, government budget क्या होता है। सो गाइस government budget क्या होता है, जो गवर्नमेंट अपना बजट लेके आती है जिसमें वो अपनी इनकम यानी कि रिसीट लिखती है और अपने खर्चे लिखती है जो आने वाले साल में वो करने वाली है, राइट, उसको government budget कहते हैं। आज के इस वीडियो में गाइस हम आगे बढ़ेंगे कि इस बजट के कितने पार्ट्स हैं, क्या कंपोनेंट्स हैं इसके, किन चीज़ों से मिलकर हमारा बजट बनता है। तो गाइस सबसे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो फॉर न्यू मोर वीडियोस, ताकि आपको जो भी educational वीडियोस हैं आपको मिल सके, या फिर आप अपने डाउट्स मेरे साथ शेयर कर सकते हो इंस्टाग्राम पर, मेरी आईडी है Tabita massey, या फिर youtube पर। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं गाइस हम अपने चैप्टर को। तो सबसे पहले government budget के क्या कंपोनेंट्स होते हैं, किन चीज़ों से मिलकर हमारा ये बजट बनता है। सो गाइस दो चीज़ें हैं जिनसे मिलकर ये बजट बनता है। पहला revenue budget, दूसरा capital budget. बहुत आसान है इसको समझना गाइस। देखो revenue budget किसे कहते हैं, रेवेन्यू मतलब आपको पता है ना क्या होता है रेवेन्यू मतलब, रेवेन्यू बोले तो इनकम, ठीक है। सो, पहला बजट जो होता है वो revenue budget होता है जो इनकम से रिलेटेड है, यानी कि गवर्नमेंट को कहाँ से रेवेन्यू रिसीट होने वाली है और वो कहाँ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करने वाली है। यहाँ पर मैंने गलत लिख दिया, कहाँ वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करने वाली है। capital budget क्या होता है, कैपिटल रिसीट गवर्नमेंट को कौन सी होने वाली है और कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये अभी मैं बताऊंगी कि कैपिटल वर्ड क्यों यूज किया है। तो सबसे पहले revenue budget को हम समझते हैं। देखो बजट के दो पार्ट्स होते हैं, revenue budget and capital budget, ये समझ आया। देन इनको फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, revenue receipt, revenue expenditure, capital receipt, capital expenditure. अब रेवेन्यू जो भी यानी कि हमारी इनकम, अगर आप जॉब पर जाते हो तो आपको सैलरी मिलती है, वो क्या है आपकी रेवेन्यू है, आपकी इनकम है, ठीक है, तो वो रेवेन्यू रिसीट कहलाएगी। और गवर्नमेंट को कहाँ से इनकम होती है भाई, आप बताओ मुझे, गवर्नमेंट को कहाँ से इनकम होती है? सबसे पहला इनकम का सोर्स गवर्नमेंट का होता है गाइस टैक्स का, है ना। गवर्नमेंट को हम रोड टैक्स पे करते हैं, हम इनकम टैक्स पे करते हैं, हम ना जाने कितने टैक्स पे करते हैं। और इसके अलावा जो हम चालान भरते हैं स्कूटी में बिना हेलमेट लगाने के, वो अलग गवर्नमेंट के पास जाता है। तो गवर्नमेंट के पास इनकम सोर्स की कमी नहीं है, चिंता मत करो, ठीक है। सो गवर्नमेंट के पास बहुत सारी इनकम आती है, that is called revenue receipt, ठीक है, जिसके लिए गवर्नमेंट बैठी हुई है और इनकम आ रही है, राइट। अब गवर्नमेंट ऐसा नहीं है बैठी हुई है, गवर्नमेंट खर्चे भी कर रही है गाइस। खर्चे कहाँ कर रही है, उसको बोलते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर।
यानी कि चलाने के लिए बिजनेस खर्चे कर रही है, वो सैलरी पे करती है अपने एडमिन डिपार्टमेंट्स को, पेंशन पे करती है, और, और, और क्या खर्चे करती है गवर्नमेंट, अपने जो भी रेलवे वगैरह है इन सबको चलाने के लिए वही पूरे खर्चे किए जाते हैं। देश चलाने के लिए आसान नहीं है, जो रोड पर स्ट्रीट लाइट्स जल रही है ये सारे खर्चे गवर्नमेंट कर रही है, ठीक है। तो that is called revenue expenditure. अब इस जो भी ये इनकम है गाइस, जहाँ से भी हमें मिल रही है या जो भी हम खर्च कर रहे हैं, इनका हमारे एसेट्स और हमारी लाइबिलिटी से कोई लेना देना नहीं होता, कोई लेना देना नहीं होता ना। तो जैसे अगर मैं जॉब पर जाती हूँ तो जो मुझे पैसा मिल रहा है वो मुझे जॉब करने पर मिल रहा है, तो ना मेरा कोई एसेट बिक रहा कि मेरे को पैसा मिल रहा हो, ना ही मैं कोई लोन ले रही हूँ जिससे मुझे पैसा मिल रहा हो, ठीक है। तो उन्हें रेवेन्यू कहा जाता है। लेकिन कुछ खर्चे हमारे या कुछ इनकम हमारी ऐसी होती है जो हमारे एसेट्स और लाइबिलिटी में चेंज लेके आती है, उन्हें हम capital budget का पार्ट कहते हैं। जैसे कैपिटल रिसीट किसे कहते हैं, आपने कोई एसेट को सेल करा, ठीक है, यानी कि अपना एसेट बेच दिया, तो आपके पास जो पैसा आएगा वो कैपिटल रिसीट है। यानी कि ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर या कैपिटल रिसीट है, इसका लेना देना एसेट और लाइबिलिटी से है। किससे है? एसेट और लाइबिलिटी से, जबकि इनका कोई लेना देना नहीं है एसेट लाइबिलिटी से, लेकिन इनका है। अब कैपिटल रिसीट हमें दो तरीके से आ सकती है, या तो हम कोई एसेट बेचें, भाई अगर मैं नौकरी नहीं कर रही होंगी तो क्या होगा, हम अपने घर का सामान बेचेंगे और खाना खाएंगे, तो that is हम अपना कोई एसेट बेचें, या फिर हम किसी से लोन मांगेंगे तो लाइबिलिटी को क्या करेंगे, अपनी बढ़ा देंगे। तो हमें पैसा दो जगह से और आ सकता है। अगर हम नहीं कमा रहे, हम कुछ अर्न नहीं कर रहे हैं, हम घर पे खाली बैठे हैं, तो हम क्या करेंगे, अपने एसेट को बेचेंगे और कमाएंगे, भाई कोई सोर्स ही नहीं है, या फिर हम लोन लेंगे। तो कैपिटल रिसीट वो होती है जब गवर्नमेंट अपना कोई एसेट सेल करती है, जैसे कि आपको अभी पता चल ही रहा होगा बहुत सारी चीज़ें बेची जा रही हैं, या फिर कोई लाइबिलिटी लोन ले लेती है, जैसे हम लोग, हमारा देश वर्ल्ड बैंक से काफ़ी जगह से लोन लेता है, तो वो भी एक तरीके से आपके पास पैसा आता है, but that is not your income, ठीक है। और कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है गाइस, जिससे आपका या तो कोई एसेट बने, ठीक है, उसे बोलते हैं, यानी कि मैं गई और गाड़ी खरीद ली, that is called my capital expenditure. मेरा एक एसेट बन रहा है, पैसा जरूर जा रहा है, खर्चा हो रहा है, लेकिन एसेट बन रहा है। या फिर मेरी कोई लाइबिलिटी जो है वो कम हो रही हो, मैंने अपना लोन चुका दिया, मेरी लाइबिलिटी कम हो रही है, पैसा गया, खर्चा किया, बट उसका इफेक्ट किस पर आया, एसेट या तो बनेगा या लाइबिलिटी कम होगी, तो एसेट या लाइबिलिटी पे फर्क आएगा। तो आपको दिमाग कहाँ लगाना है इसमें, ये सोचने पर कि भाई खर्चा कर रहे हैं, खर्च किया, पैसा गया, तो कोई ना कोई एसेट आ रहा है, अगर एसेट नहीं आ रहा तो कोई ना कोई हमारी लाइबिलिटी कम हो रही होगी, ठीक है, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। कैपिटल रिसीट कौन सी है, जब अगर मुझे पैसा मिल रहा है, अब कहाँ से मिल रहा है, या तो मैंने अपना कोई एसेट बेचा है या मैंने लोन ले लिया, क्योंकि मैं इनकम तो कमा ही नहीं रही। सो, जब हमें रेवेन्यू नहीं हो रहा होता तो हम ये चीज़ें करते हैं। एसेट और लाइबिलिटी में हमारे फ़र्क आता है, जबकि रेवेन्यू रिसीट के केस में इसका ना तो हमारा एसेट, रेवेन्यू रिसीट मीन्स हमारे पास इनकम आ रही है, बट ना कोई हम एसेट, कोई एसेट अपना रिड्यूस नहीं कर रहे, कुछ नहीं बेच रहे, ना ही हम अपनी कोई लाइबिलिटी को बढ़ा रहे हैं कि भाई तब हमारे पास पैसा आ रहा है। No, that is our income. ठीक है, हम काम कर रहे हैं और कमा रहे हैं, हमारा एसेट और लाइबिलिटी बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। और इसी तरीके से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन सा होता है गाइस, आप खर्चा कर रहे हो, आपकी कोई लाइबिलिटी कम नहीं हो रही, आपका कोई एसेट नहीं बढ़ रहा है, लेकिन आप ज़िंदगी को चलाने के लिए, अब हम अपने घर में ज़िंदगी को चलाने के लिए कौन से खर्चे करते हैं गाइस, आप अपना फ़ोन का रिचार्ज कराते हो, इंटरनेट का रिचार्ज कराते हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल भरते हो, ये सारे, ये सारे क्या हैं, गल, मतलब ये सारे क्या हैं, ये सारे कैपिटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। क्या हो रहा है मुझे, <laughs> ये सारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हैं। सो, इससे कोई भी हम लोगों को एसेट भी नहीं बन रहा हमारा, ना ही हमारी कोई लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही। So that is revenue expenditure. ठीक है, तो ये होता है गाइज हम लोगों का क्या बजट के पार्ट्स। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो पढ़ेंगे ना, उसमें रेवेन्यू रिसीट गवर्नमेंट की जैसे टैक्स नॉन टैक्स होती है और कितने टाइप की होती है, वो पर्टिकुलर हर एक चीज़ की पढ़ेंगे। लेकिन अभी के इस वीडियो में हमने क्या सीखा कि रेवेन्यू का हमारे एसेट और लाइबिलिटी से कोई लेना देना नहीं है, ना हमारा कोई एसेट कम होगा ना बढ़ेगा ना कुछ होगा, लेकिन कैपिटल का हमारे एसेट और लाइबिलिटी से लेना देना पूरा का पूरा है। या तो हमारा एसेट बिकेगा तो पैसा आएगा, या लाइबिलिटी लोन लेके आ गए, किसी से उधार मांग लिया अपने दोस्त से, तो वो हमारा कैपिटल रिसीट है, वो हमारी इनकम नहीं है। सो आई होप गाइज आपको ये पार्ट समझ आया होगा, और जो थोड़ा सा मेरे मुंह से गलत वर्ड निकलने वाला था मैंने रोक दिया, उसके लिए सॉरी। और बस दैट्स इट गाइज, और जो भी डाउट है आप इंस्टाग्राम पर मेरे से पूछ सकते हो। Thank you.